Hello everyone, welcome back to my channel once again. And यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं codeforces educational round 145 का सेकंड प्रॉब्लम, जिसका नाम है points on plane. Okay, and इसके पहले मैंने फर्स्ट प्रॉब्लम गार्लैंड का वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, तो उसका लिंक ऊपर आपको आई बटन पे आ रहा होगा, तो अगर आपने नहीं देखा तो देख लेना वहाँ से। बेसिकली सेकेंड प्रॉब्लम ये जो है ये थोड़ा सा ज्योमेट्रिकल काइंड ऑफ प्रॉब्लम है एंड यहाँ पे थोड़ा सा मैथमेटिकल होगा कॉन्सेप्ट जो आपका आने वाला है, ठीक है। तो मतलब रेडी रहना उसके लिए। क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि आपके पास टू डायमेंशनल प्लेन है एंड आपको इन चिप्स को यहाँ पे रखना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें नोट करूँगा पहले तो, जैसे कि एक वीडियो मैंने ऑलरेडी पहले बनाया था, ठीक है, कि आपको एक प्रोग्रामिंग क्वेश्चन को आप पढ़ते हो तो किस तरीके से आपको पढ़ना चाहिए। बेसिकली ये क्वेश्चन जो है मेरे साथ डिस्कॉर्ड पे कुछ लोग डिस्कस कर रहे थे, तो सोचा कि उस पर आपको डिटेल में बताया जाए। तो इस तरीके का क्वेश्चन जो होगा आपको, जैसे भी देखो एक क्वेश्चन में मैं समझा नहीं पाऊंगा। अब देखो यहाँ पे आइए तो ये चीज़ें बोल्ड नहीं है फिर भी, बट ये टू डायमेंशनल प्लेन जो है ये एक इंपॉर्टेंस रखता है क्वेश्चन को। तो एक ये भी मैंने चीज़ डिस्कस किया उस वीडियो में, उस वीडियो का लिंक ऊपर आपको आई बटन पे मैंने दे दिया है, देख लेना, ठीक है। तो आपका कहीं ना कहीं ये चीज़ भी है कि टू डायमेंशनल प्लेन, अब टू डायमेंशनल प्लेन का मतलब साफ है, यहाँ पे आपके पास ये जरूरी नहीं कि हर क्वेश्चन में होगा, बट आपके माइंड में ये होना चाहिए कि एक्स वाई जो आपका एक्सिस है वो बेसिकली इस तरीके से है, कुछ अगर ज़रूरत पड़ा तो हम कर सकते हैं, राइट। अब यहाँ पे बोला कि एक चिप को आपको बेसिकली किसी इंटीजर कोऑर्डिनेट पे प्लेस करना है, इंटीजर कोऑर्डिनेट पे, ये भी एक बोल्ड लेटर में आपको होना चाहिए, तो आप इसको नोट कर लो, इंटीजर कोऑर्डिनेट। और उसका कॉस्ट जो होगा बेसिकली वो एक्स प्लस वाई होगा, क्योंकि कॉस्ट जो है निगेटिव तो हो नहीं सकता, ठीक है। डिस्टेंस एक कोऑर्डिनेट जो है बेसिकली वो बता रहा है कि क्वाड्रेंट पॉजिटिव साइड में निगेटिव साइड में, उसके लिए हम एक साइन यूज कर रहे हैं, बट कॉस्ट तो निगेटिव होगा नहीं, माइनस दो रुपया का चॉकलेट तो होता नहीं है, ठीक है, दो रुपया ही होता ना, दैट्स वाई। तो यहाँ पे हमें एब्सोल्यूट वैल्यू लेना है, तो absolute of x plus absolute of y. तो इस चीज़ को हम लोग जरा इसको भी नोट करते हैं, इसमें भी आपको हिंट मिलने वाला है। आएंगे फॉर्मूला, इस फॉर्मूला पे आएंगे बाद में, इस इक्वेशन पे। अभी पहले क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं। तो इस एक चिप का कॉस्ट ये हो गया। अभी टोटल इन चिप का जो कॉस्ट है वो हर एक क्वेश्चन में अगर आप देखो तो सम जैसा बात करते हैं, बट यहाँ पे बोला कि नहीं, इन सब का जो मैक्सिमम होगा वो आपका होगा कॉस्ट ऑफ इन चिप, ठीक है। प्लेसिंग इन चिप का कॉस्ट जो है वो सब सब सारे चिप को प्लेस करने के बाद जो मैक्सिमम वैल्यू मिलेगा, मतलब कॉस्ट से मतलब था सिंपल एक्स प्लस वाई का सम, तो इनका जो मैक्सिमम वैल्यू होगा वो आपका बनने वाला है इस इन चिप का कॉस्ट।
और आपको इस एन चिप को प्लेस करना है सच डैट यहाँ से असल में आपका जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट थोड़ा सा एक मोड़ लेगा। ये बोला कि यूक्लिडियन डिस्टेंस जो होना चाहिए किसी भी दो पेयर ऑफ चिप्स का, चिप का, वो एक से ज्यादा होना चाहिए हमेशा, ठीक है। तो एक से हमेशा ज्यादा होना चाहिए, इस चीज का आपको ध्यान देना है। तो पहले तो इस यूक्लिडियन डिस्टेंस को समझते हैं। देखो यूक्लिडियन डिस्टेंस क्या होता है, प्लेन पे आपका दो पॉइंट है, x one y one let suppose, और एक्स टू बाई टू है लेट सपोज। तो आपका जो यूक्लिडियन डिस्टेंस वो कुछ इस तरीके से फॉर्मूला से हम लोग कैलकुलेट करते हैं, x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, राइट। तो ये कर सकते हैं हम लोग। तो ये हमेशा ग्रेटर देन वन होना चाहिए। देखो अब यहाँ पे दो पॉइंट है, ग्रेटर देन वन है, और इसको अगर आपने इस इंटीजर कोऑर्डिनेट के साथ अगर मिक्सअप किया होगा, माइंड में अगर आपको रहा होगा, तो आप कहीं ऐसा ना समझो कि इस ग्रेटर देन वन का मतलब greater than equal to two कर सकते हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं। ये one point zero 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 अगर वन भी है तो ये ग्रेटर देन वन ये हो सकता है, क्योंकि हम बात डिस्टेंस की हो रही है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि मेरा पॉइंट है ओरिजिन जीरो जीरो और एक पॉइंट मैंने लिया वन वन, इसका अगर डिस्टेंस देखोगे तो root square root of one plus square root of one, जो कि square root of two basically आपका बनेगा स्क्वायर रूट के अंदर, ठीक है, और इसकी वैल्यू वन पॉइंट फोर वन फोर बनती है, तो ये वन से ज़्यादा है, तो आप इन दोनों प्लेस पे रख सकते हो चिप को, ऐसा कुछ है, ठीक है। ऐसा नहीं आपको सोचना है कि हमेशा greater than equal to two होगा, नहीं, वो उस कोऑर्डिनेट के लिए बोला है कि आपको इंटीजर पॉइंट पे रखना है, ना कि डिस्टेंस ही हमेशा ग्रेटर इंटीजर वैल्यू में आएगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ओके। और साथ ही साथ आपको ये जो मिनिमम रखना है कॉस्ट को, इसका जो मैक्सिमम है उसको मिनिमम की तरफ झुकाना है, मिनिमम की तरफ अलाइन करना है, राइट, ठीक है। और इनकी वैल्यू थोड़ी बड़ी है, लॉन्ग लॉन्ग आपको यूज करना है, और टेस्ट केसेस आपके टेन पावर फोर हैं, तो आपको थोड़ा ध्यान देना है यहाँ पे। अब देखो, मैं सिर्फ सिंपल बात करूंगा चिप्स के अरेंजमेंट पे, सारा खेल आपका चिप्स के अरेंजमेंट पे है और आपका फॉर्मूला बेसिकली वहां से मिलने वाला। अगर एन इक्वल टू वन की बात करें तो हमारा कॉस्ट जो है बेसिकली <clears throat> कॉस्ट यहाँ पे जाने वाला, और एक्स और वाई पे दोनों पे डिपेंड कर रहा है। तो अगर हमें कॉस्ट को मिनिमम रखना है, मीन्स एक्स को भी मीन की तरफ ले जाओ और वाई को भी मीन, वैल्यू ऑफ एक्स ऐसे, इसको भी मीन की तरफ ले जाओ, और इसका मिनिमम वैल्यू क्या होता, greater than equal to zero होता है। मतलब कि हम जीरो से ज़्यादा तो कम कर ही नहीं सकते, मतलब कि आपका फर्स्ट प्लेस जो फर्स्ट ये इसके लिए अगर रखना है तो ये ओरिजिन पे आएगा, ओरिजिन पे आपका पहला सिक्का आने वाला है एन इक्वल टू वन के लिए, ठीक है। अब उसी हिसाब से एन इक्वल टू टू का अरेंजमेंट देखो, कुछ इस एक तरीके का सीक्वेंस जैसे जनरेट होगा तो आपको फॉर्मूला पता चल जाएगा। एन इक्वल टू टू के लिए अगर आपने एक को ओरिजिन पे रखा और दूसरा को आपको फिर रखना पड़ेगा वन वन पे, जो कि पहला नियरेस्ट पॉसिबल पॉइंट बनेगा, तो इन दैट केस आपका इसके लिए टू बन जाएगा आंसर। बट हमारे पास एक पॉसिबिलिटी है इस सिर्फ स्पेशल इसके लिए नहीं होगा, एक पैटर्न बनेगा आपको बेसिकली। ये देखो वन जीरो पे और अगर माइनस वन जीरो पे रख दें, ये बन रही है। तो ये आपका जो बेसिकली होगा, ये आपको देगा बेसिकली आपको आ, हाँ ठीक है, ये आपको टू देगा, सॉरी वन देगा। तो कहीं ना कहीं देखो आप एन इक्वल टू वन के लिए देखो तो सिर्फ ओरिजिन पे रखोगे तो आपका एक बन जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं इसको थोड़े से वास्ट केस में देखते हैं। यहाँ पे रखने पे आपका आंसर जीरो आ रहा, राइट। यहाँ पे आपका वन बन रहा है, ये बेसिकली देखो तो वन का स्क्वायर है ये, साइड अगर मैं ज्वाइन कर दूं तो वन का स्क्वायर बन जाएगा, और एक्सिस को जहां जहां कट कर रहा हूँ आंसर वन बन रहा, ठीक है। तो देखो पहला के लिए एक ही चिप बना, दूसरे के लिए आपका चार चिप जा रहा, अब तीसरे के लिए देख रहे हैं बेसिकली ये आपका जीरो के लिए जीरो वन एंड अब टू के लिए देख रहे हैं इंडेक्सिंग जैसा। अब देखो चिप यहाँ पे रख सकते हो, इसका डिस्टेंस टू होगा, ठीक है, वन प्लस वन टू, ये चारों पॉइंट टू देगा, ठीक है। और यहाँ भी देखो टू देगा, मैं थोड़ा बड़ा कर रहा हूँ, इसको बड़ा कर रहा हूँ, यहाँ पे ये बड़ा कर रहा हूँ और ये बड़ा कर रहा हूँ, ये वैल्यू टू देगा। तो इसके लिए टोटल गिनोगे तो चार ऐसे चार ऐसे आठ पॉइंट होगा, राइट, ठीक है। अब इस तरीके से अब चीजें ये बढ़ने वाली है, ठीक है। तो अल्टीमेटली अब देखो तो यहाँ पे अब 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 ध्यान से इस चीज को समझो, ये बेसिकली आपका टोटल एन आपका जो चिप है उसमें एक चिप आप देखो तो यहाँ पे कुछ खर्चा होने वाला, एन माइनस वन का स्क्वायर रूट वाला फॉर्मूला बनने वाला है, राइट। ये ये आपको आपको समझ में अगर ये चीज आ गई तो बस ये, ये बाकी तो कोड में कुछ खतरनाक करना नहीं है आपको, ठीक है। आई थिंक ये क्लियर होगा आपको। अगर नहीं है तो अगर कोई भी डाउट है तो नीचे डाउट बता दो। जैसे देखो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट वन वन, इसका तो चलो ठीक है उसी हिसाब से आपका जो है माइनस वन वन, चलो मैं लिख देता हूँ जल्दी जल्दी मैंने, ये आपका हो गया और ये आपका माइनस वन वन हो गया, ठीक है। इसमें ये प्लस वन होगा बेसिकली, ये माइनस होगा, ये जीरो टू, ये आपका टू जीरो, ये सब आपका जो है बेसिकली टू के लिए देगा, राइट। तो टोटल चार चार आठ पॉइंट होगा। जब आप इसको ट्रीट कर रहे हो वन के लिए तो आपका ये जीरो ओरिजिन पे नहीं रहेगा, उस केस में सिर्फ चार ही आएंगे। फिर इस केस में आपको वन होगा, फिर चार होगा, अगले केस में सिर्फ आठ आएगा, बट ओरिजिन के साथ हम रख सकते हैं। तो टू पे टोटल हम देखें तो नाइन कॉइन होगा, ठीक है, समझ रहे हो। टू पे टोटल नाइन जाएगा। थ्री पे उसी तरीके से आप इसको बढ़ाना, तो थ्री वाले में ये इसके वाले को फॉलो करोगे, इसके सामने, बेसिकली वो यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, ये टू का स्क्वायर को कंप्लीट करेगा बेसिकली, ठीक है। फिर ये वाला बेसिकली इस तरीके से देखो, ये ग्राफ जो है, ये, ये जो स्क्वायर है इसका साइड साइड चार, ये अब फैलेगा इसमें, ठीक है। मैं बड़ा बना नहीं रहा हूँ जानबूझकर, बस इसलिए आपको विजुलाइज कर, कराने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखो फॉर्मूला कुछ इस तरीके से बन, वन पे जीरो जा रहा है, फोर पे आपका वन जाएगा, ये टू का स्क्वायर है जो कि वन के इसमें आ जा रहा है, ठीक है। और टू पे आपका बेसिकली नाइन, नाइन तक आपका जो है बेसिकली टू पे चला जाएगा। तो आपका ये फॉर्मूला सेट हो रहा है square root of n minus one पे, राइट। और ये बस इतना अगर आपको समझ में आ गया तो फिर कोड में कुछ नहीं है। कोड अगर मैं आपको दिखाऊं तो इसमें कुछ है नहीं, कोड कुछ नहीं है, long long of square root of n minus one, right. तो ये चीज़ को आपको यहाँ पे फिगर आउट करना था इस फिगर से, ठीक है। देखो दो, मैंने तीन ही तक बनाया है और ये चीज़ें मतलब इस फिगर में काफ़ी घोंच-पोंछ जैसा हो गया, ठीक। तो आप तो पेन पेपर पे इसको वाइड रेंज में करना और आपको क्लियर होगा चीज़ें कि एन इक्वल टू वन पे कहाँ तक जा रही है, टू पे के लिए कहाँ तक जा रही है, टू डिस्टेंस पे ले रहे हैं तो, ठीक है। तो वो आपको क्लियर होकर फार्मूला फिर ये बनने वाला है बेसिकली, ठीक है। आई थिंक आपको क्लियर हुआ होगा, बट पहले मैं, मुझे लगता है कि आपको थोड़ा क्लियर नहीं हो पाया होगा क्योंकि यहाँ पे डायग्राम उतने ढंग से नहीं बना। तो पेन पेपर पे थोड़ा सा ट्राई करना आप, ठीक है। बाकी हम लोग फिर कमेंट में डिस्कस कर लेंगे अगर कोई डाउट आपसे बचता है तो। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारे रिलेवेंट लिंक जो भी हैं रिगार्डिंग की क्वेश्चन का हो, लिंक हो, आपका कोड का हो, डिस्कॉर्ड सर्वर का हो, शायद आप अगर कोई डिस्कस आपको करना कुछ भी तो आप टॉप मेट पे मेरे साथ यहाँ पे बात कर सकते हो। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा मैंने, ठीक है। जाओ यूज करो, देखो और स्लॉट को बुक कर लेना अगर कोई, अगर ऐसा डिस्कशन करना रहा तो, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल बाय बाय।